यूपी में योगी मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर हलचलें तेज हो चुकी हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राज्यपाल से मिलने पहुंचे और ऐसी संभावना है कि कल मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्रिमंडल विस्तार संभव, ये बड़ी खबर इस वक्त। बीजेपी सभी अस्सी सीटों को साधने की कोशिश कर रही है और मंत्रिमंडल विस्तार दूसरी तरफ राज्य में इस वजह से किया जा रहा है ताकि पकड़ और बूथ स्तर पर मजबूत बनाया जा सके। जी मीडिया संवाददाता विक्रम हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के साथ सीधे उनका रुख कर लेते हैं। विक्रम, मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के क्या जानकारी आपके पास, किन किन चेहरों को आ, मंत्री में मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है या किन पार्टियों पे ज्यादा फोकस रहेगा?
देखिए प्रिया, आठ महीने पहले करीब घोसी का उपचुनाव हुआ था, तब से चर्चा चल रही थी मंत्रिमंडल का विस्तार होगा और ओपी राजभर सुभाषपा प्रमुख वो मंत्री बनाए जाएंगे। दारा सिंह चौहान को भी मंत्री बनाए जाने की चर्चा थी। इसके अलावा तीन से चार चेहरे और थे जिन्हें मंत्री बनाया जाना था। लेकिन आठ महीने से ये हुआ कि उसके बाद दिवाली, दशहरे के बाद जब नवरात्र होगी तब मंत्रिमंडल विस्तार होगा, फिर दिवाली आ गई, नया साल आ गया, फिर तमाम चीज़ें आती रहीं और अब लोकसभा चुनाव आने वाला है।
हम्म
यानी आठ महीने से चाहे दारा सिंह चौहान हो या ओम प्रकाश राजभर जो प्रमुख चेहरे थे इस मंत्रिमंडल के, चूँकि पूर्वांचल की अगर बात करें तो पूर्वांचल में आठ से दस सीटों पर इन दोनों नेताओं का अच्छा खासा प्रभाव है।
हम्म
दोनों के पास दो दो लाख के आसपास पर कॉन्स्टिट्यूंसी वोट है। ये माना जाता है कि ओम प्रकाश राजभर की मजबूत पकड़ है, राजभर समाज का जो वहाँ पर हिस्सेदारी है वो ज़्यादा है।
जी
तो ऐसे में इन दोनों को मंत्री बनाने का मकसद ये था कि वहाँ बीजेपी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन तैयार की जा सके, क्योंकि पूर्वांचल में समाजवादी पार्टी सबसे ज़्यादा मजबूत है। आपको याद होगा जब विधानसभा चुनाव हुआ था तो पहला चरण पश्चिमी उत्तर प्रदेश का हुआ था और वहाँ उम्मीद थी कि समाजवादी पार्टी को ज़्यादा सीटें मिलेंगी, लेकिन आखिरी चरण में सबसे ज़्यादा सीटें मिली थी जो पूर्वांचल की थी।
जी जी
तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी वहां पर मजबूत चेहरों की तलाश कर रही थी। सुभाषपा प्रमुख को अपने साथ लिया, उसके बाद दारा सिंह चौहान जो मंत्री थे भाजपा सरकार में वो छोड़ कर गए थे समाजवादी पार्टी में और फिर वापस आए, उनको बुलाए।
हम्म
ये दो प्रमुख चेहरे हैं जिनको मंत्री बनाया जा सकता है। मुख्यमंत्री इस समय राजभवन पहुंचे हैं, वहां पर गवर्नर से उनकी मुलाकात हो रही है।
और विवेक, दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर ये मंत्रिमंडल विस्तार जो यूपी में होने वाला है, यूपी सरकार में, वो कितना अहम है?
आनंदीबेन।
और खास करके देखिए, पूर्वांचल के बारे में आपने बता दिया, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का भी जिक्र करना चाहूंगी क्योंकि हालिया में आर एल डी भी सहयोगी हुई है, एन डी ए में शामिल हुई है, तो उस लिहाज से कितना अहम है?
देखिए प्रिया, खास बात यह है कि आर एल डी अभी औपचारिक रूप से शामिल नहीं हुई है। जयंत चौधरी ने इशारा कर दिया और भाजपा की तरफ से भी कोई ऐसा बयान नहीं आया।
हम्म
लेकिन कल जो दिल्ली में मीटिंग हुई है आला कमान की, शीर्ष नेतृत्व की, उसमें ये बात तय हुई है कि शायद आज आर एल डी के शामिल होने की घोषणा औपचारिक रूप से कर सकते हैं और आर एल डी साथ में है, ये बात तय है, औपचारिक घोषणा होनी बाकी है।
जी
लेकिन दो सीटें आर एल डी को देने की चर्चा चल रही है। कुल छह सीटें, अस्सी में से छह सीटें जो सहयोगी गठबंधन के दल हैं उनको दी जाएंगी। उसमें से आर एल डी को दो सीटें दी जाएंगी। अनुप्रिया पटेल अपना दल सोनेलाल की जो मुखिया हैं उनको भी दो सीटें दी जाएंगी। लेकिन निषाद, जिनकी निषाद पार्टी है, डॉक्टर संजय निषाद और ओम प्रकाश राजभर सुभाषपा प्रमुख, उनको एक एक सीट देने का फैसला लिया गया है। हालांकि ओम प्रकाश राजभर से अभी मेरी बात हुई, वो बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं है इस बात को लेकर। उन्होंने दावेदारी चार से पाँच सीटों पर की थी कि उनको ऐसी सीटें मिलनी चाहिए, नाम भी बताए थे, लेकिन एक सीट। और दूसरी बात, अभी तक उनसे चर्चा भी नहीं की गई।
जी
यही हाल संजय निषाद का भी है, उनका भी कहना है कि हमसे इस बारे में आलाकमान ने कोई चर्चा नहीं की है, पहले बैठेंगे बात करेंगे। अभी तो ये एक सीट का फार्मूला जो आप बता रहे हैं वो आपकी तरफ से, मीडिया की तरफ से है, लेकिन पार्टी की तरफ से क्या निर्णय होता है और अगर ये निर्णय आता है तो निश्चित तौर पे एक सीट इन दोनों दलों के लिए काफी होगी।
बिल्कुल, देखिए आर एल डी के संदर्भ में भी औपचारिक कोई ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन अभी से कयास लगाए जा रहे हैं कि उन्हें भी खुश करने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि पिछली बार उत्तर प्रदेश की बात करें, वेस्टर्न यूपी में छह ऐसी सीट थी जो बीजेपी हार गई थी, जो दो हज़ार चौदह में उनके पास थी, उन्नीस में उनके पास नहीं आई।
और
रविंद्र भी हमारे साथ बने हुए, उनका भी रुख कर लेते हैं। रविंद्र, कल देर रात तक मीटिंग हुई, हमने खुद देखा बीजेपी हेडक्वार्टर में सुबह के साढ़े तीन बजे तक प्रधानमंत्री वहां से बाहर निकले और तमाम बीजेपी के लीडर्स। चर्चा ये थी लोकसभा चुनाव को लेकर पहली सूची आ जाएगी, उस पर चर्चा हुई होगी उन नामों पर, लेकिन यूपी का ये मंत्रिमंडल विस्तार, ये पहली सूची आने से पहले, अब इसको किस संदर्भ में देखें हम?
जाहिर सी बात है, ये भी मिशन दो हज़ार चौबीस है और मिशन अस्सी कह सकते हैं कि जो मंत्रिमंडल का विस्तार होगा उसमें बीजेपी के भी विधायकों को मंत्री बनाया जाएगा और इसके अलावा आर एल डी के विधायक से मंत्री बनेंगे। और जो साथ में जो जानकारी मिल रही है, जो राज्यसभा में बीजेपी के एक एक्स्ट्रा सीट जितवाए हैं उन विधायकों में से कुछ को हो सकता है कि एक दो को लोकसभा चुनाव लड़ाया जाए या फिर मंत्री योगी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए।
जी हम्म
तो ये सारा कहीं ना कहीं रणनीति है दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि मिशन बहुत बड़ा है, अस्सी सीट जीतने का है और Zee News ने अठहत्तर सीट एन डी ए को दिया है, तो ऐसे में वो अठहत्तर और अस्सी सीट जीतना है तो एक एक सीट महत्वपूर्ण है कैंडिडेट और गठबंधन।
बिल्कुल रविंद्र, और इसी वजह से इस अस्सी की अस्सी सीट पे अगर आपको पकड़ बनानी है तो सिर्फ बीजेपी ही नहीं, एन डी ए जितनी भी सहयोगी पार्टी है उत्तर प्रदेश में बीजेपी के साथ, जो औपचारिक तौर पे अभी आई नहीं है, उन्हें भी साथ लेकर चलने की कोशिश हो रही है, उन्हें भी खुश करना बड़ा जरूरी होगा। आप दोनों बने रहिए हमारे साथ।
Zee News.